कस्टडी में है, लेकिन अरविंद केजरीवाल का कहना है कि दुनिया की कोई ताकत उनकी ईमानदारी को खरीद नहीं सकता है। पिछले आठ साल में जो काम का रिकॉर्ड रहा है, एक बेहतर शिक्षा मॉडल, स्वास्थ्य मॉडल, उस पर हमला किया जा रहा है और बेवजह फंसाने की कोशिश।
देखिए, ये बात तो सही है कि कोई ताकत उनकी ईमानदारी खरीद नहीं सकती है, पर उसका क्या करें जिसने अपनी ईमानदारी बेच दी है। दिक्कत तो वो है ना। हमने कौन सा कहा कि किसी ने आके खरीदा, लेकिन इस सरकार ने तो ऐसे नए नए आयाम भ्रष्टाचार के चुने हैं जिसको किसी को पता भी नहीं था। मतलब आप समझ लीजिए, जब, जब ये कहता था कि मैं ऐसी नई नई चीजें करूंगा कि लोग, लोग आश्चर्यचकित रहेंगे, तो कहां कहां से कैसे भ्रष्टाचार में कोई सरकार पैसा बना सकती है, नए मापदंड जो हैं केजरीवाल की सरकार ने बनाए हैं। दूसरा ये है कि अगर आप ईमानदार हैं तो मैं तो आज तक इस बात से पूछता रहता हूं कि भाई ईमानदारी का कौन सर्टिफिकेट देगा। अरविंद केजरीवाल और Manish Sisodia स्वयं अपने आप को रोज सर्टिफिकेट देते रहते, किसी और ने दिया है? कौन सर्टिफिकेट देगा भाई? जब केस बनता है, पुलिस को लगता है कि हमने कुछ गलत काम किया है, वो कोर्ट में जाती है, तो आप कोर्ट सर्टिफिकेट तो कोर्ट देगी ना, कोर्ट तय करेगी कि इसमें संज्ञान बनता है, इसमें अपराध बनता है, नहीं बनता है, तो उसमें क्या कार्रवाई होनी चाहिए। इन एक के बाद एक इन पर जो कार्रवाई हो रही है वो सीधे सीधे कोर्ट पर जा रही है। मेरा ये कि आप ईमानदार हैं, कोर्ट में जाइए, कोर्ट आपको बरी कर देगा, बहुत अच्छा, नहीं बरी करेगा आप सजा पाइए खुद। ये क्या, और दूसरा ये जो कहना है ना साहब, ये तो बिल्कुल एकदम गलत बात है कि मैंने अच्छा काम किया, बुरा काम किया। अच्छे काम से बुरे काम से भ्रष्टाचार नहीं मिटता है। आप कितना भी अच्छा काम कर लीजिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कुछ अच्छा काम किया कि नहीं किया, वो अलग बात है, लेकिन ये कोई मतलब नहीं होता है। मैं बहुत बढ़िया आदमी हूं, लेकिन अगर मैं किसी को थप्पड़ मार दूं तो ये मतलब थोड़ी है कि क्योंकि मैं बढ़िया आदमी हूं इसलिए मैंने गलत काम नहीं किया।
लेकिन उनके दो मास्टर स्ट्रोक मंत्री Satyendar Jain और Manish Sisodia, जिनका वो अक्सर जिक्र करते हैं, दोनों अपने मंत्रालय से इस्तीफा दिया।
जी जी,
दो सीटिंग मिनिस्टर्स को वो पदभार फिलहाल दिया गया है, दिल्ली को दो मंत्री मिलने।
ये एक ऐसा था, ये माफ करिए कभी ऐसा कहना नहीं चाहिए, लेकिन Aam Aadmi Party एक mafia की तरह काम करती है, ये दिक्कत है। और इसमें क्या है, क्राइम हो लोगों को, क्योंकि देखिए क्या होता है क्रिमिनल का काम, दुनिया भर से पैसा इकट्ठा करना और लोकप्रियता में गरीबों को बांटना, और यही इनका काम है कि एक तरफ गरीबों को बांटते रहिए जिसमें लोकप्रियता बनी रहे और बाकी अपनी धांधलियां करते रहिए, जो बहुत पुराना mafia का एक काम है। तो mafia में सीधी बात है, mafia का जो सरगना होता है वही सबसे ज्यादा नहीं लिप्त होता किसी भी गलत काम में, उसके ऊपर से नीचे पूरे लोग होते हैं और धीरे धीरे परतें उसी से खुलती हैं। कभी बड़ा mafia नहीं शुरू में पकड़ा जाता, उसके जो जितने सिपह सालार होते हैं। और हुआ इनका क्या कि मुझे लगता है इनको ऐसा लगा कि रोज हम कट्टर ईमानदार बोलते हैं, कोई हम पे शक नहीं करेगा, इसलिए हम जो चाहे नीचे कर सके। अब वो पाप का घड़ा भर गया है।
लेकिन अब तो सवाल यह है कि वो तो अभी भी कट्टर ईमानदार खुद को कहते हैं, अब जो दो नए मंत्री मिलेंगे वो भी न्यू एक्सपीरियंस वाले होंगे।
नहीं साहब, मुझे लगता है कि नए मंत्री ना बनाए, नहीं तो दिल्ली पुलिस पे और भी काम आ जाएगा, क्योंकि आपके दो मंत्री भी यही काम करेंगे। ऐसी दिल्ली पुलिस पर बहुत प्रेशर रहता है, क्राइम ब्रांच पर, बेचारे दो और की इन्वेस्टिगेशन में लग जाएंगे, क्योंकि कर्म तो ये वही करेंगे। तो चार करें कि सात करें, काम तो उन्होंने गलत ही करने हैं।